हेलो एवरीवन, स्वागत है आपका study one point two में। दोस्तों आज के इस वीडियो में आपको बताऊंगा तीन सौ फलों में से बीस प्रतिशत केला है और तीस प्रतिशत आम है तो अनार की संख्या कितना होगा। तो वीडियो को पूरा देखना, आपको अच्छे से समझ आ जाएगा। तो यहाँ बोल रखा है कि टोटल तीन सौ फल है, ठीक है। तो तीन सौ फल में से बीस प्रतिशत केला है और तीस प्रतिशत आम है, तो अनार की संख्या कितना होगा। तो सबसे पहले हम केला की संख्या निकालेंगे कि तीन सौ फल में से केला की संख्या कितनी है। तो कैसे निकालेंगे, तो तीन सौ का बीस प्रतिशत, तीन सौ का का मतलब गुना होता है, फिर बीस बट्टे में सौ, तो ये नीचे वाले दो जीरो ऊपर वाले दो जीरो से कट गया, तो क्या बचा तीन गुने बीस, तो बीस तिया साठ, तो केले की संख्या कितना आ गया, साठ आ गया। अब हम निकालेंगे आम की संख्या, तीन सौ फल में से आम की संख्या, तो इसमें भी यही चीज़ करेंगे, तीन सौ का तीस प्रतिशत, तो तीन सौ गुने तीस बट्टे में सौ, ये दो जीरो से ऊपर वाला दो जीरो कट गया, तो तीस तिया नब्बे, तो आम की संख्या कितना हो गया, नब्बे हो गया। तो तीन सौ फल में से साठ हो गया केला और नब्बे हो गया आम, तो इन दोनों को जोड़ लेंगे, साठ और नब्बे को जोड़ेंगे तो ये आ जाएगा डेढ़ सौ। तो एक सौ तीन सौ फल में से एक सौ पचास फल केला और आम है, हमें निकालना है अनार की संख्या। तो कैसे निकालेंगे, तो टोटल में से यानी तीन सौ फल में से डेढ़ सौ फल को माइनस कर देंगे, एक सौ पचास फल को माइनस करेंगे तो ये आ जाएगा डेढ़ सौ फल, ठीक। यानी अनार की संख्या कितना हो गया, डेढ़ सौ हो गया। तो इस प्रकार से हम इस टाइप के सवाल को सॉल्व करते हैं आसानी से। I hope आपको अच्छे से समझ आ गया होगा। वीडियो आपको अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक कर देना, चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर लेना। धन्यवाद।